नमस्कार, न्यूज़ टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला आप शुरू करते हैं। जयंती के मौके पर पश्चिमी सिंहभूम में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री को याद किया गया और जगह-जगह कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने चाईबासा स्थित अपने आवास पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। उन्होंने कहा कि दोनों महापुरुषों द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत आज अत्यंत प्रासंगिक है। महात्मा गांधी के सत्य और अहिंसा के सिद्धांत का अनुसरण पूरा विश्व कर रहा है। ग्राम स्वराज और ग्रामीण कुटीर उद्योग के उनके सिद्धांत आज देश में अमल में लाए जा रहे हैं। ठाकुर ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने जय जवान जय किसान का युगांतरकारी नारा दिया था। यह नारा युगों युगों तक जीवंत एवं प्रभावशाली रहेगा। जिला प्रशासन की ओर से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की एक जयंती के अवसर पर गांधी मैदान स्थित बापू की प्रतिमा पर उप विकास आयुक्त संदीप बख्शी, पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर, अपर उपायुक्त संतोष कुमार सिन्हा, जिला भू अर्जन पदाधिकारी एजाज अनवर, चाईबासा एसडीपीओ दिलीप खलखो सहित अन्य लोगों ने माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। कांग्रेस भवन में भी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस दौरान विचार गोष्ठी का भी आयोजन किया गया, जिसमें वक्ताओं ने कहा कि दोनों महापुरुषों ने राष्ट्रहित में ऐसे रचनात्मक और प्रशंसनीय कार्य किए जो आज के युवा वर्ग के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। कांग्रेस नेता सुनीत शर्मा ने अपने घर में और कांग्रेस भवन में चरखा से सूत काट कर बापू को याद किया और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर पूर्व विधायक देवेंद्र नाथ चांपिया, कार्यकारी जिला अध्यक्ष रंजन बोयपाई, त्रिशानु राय, विश्वनाथ तामसोय, राकेश कुमार सिंह, संतोष सिन्हा सहित अन्य लोग मौजूद रहे। स्वदेशी जागरण मंच के बैनर तले भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने गांधी मैदान पहुंचकर बापू की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। मंच की ओर से कहा गया कि बापू ने स्वदेशी अपनाओ देश बचाओ का जो नारा दिया और अहिंसा की विचारधारा समाज को दी, उसी के चलते अंग्रेजों के खिलाफ सशक्त आंदोलन खड़ा हो सका और देश आजाद हुआ।
बापू को श्रद्धांजलि देने के बाद सभी लोग सदर थाना चौक स्थित खादी ग्रामोद्योग भंडार पहुंचे और यहां भी बापू और शास्त्री जी को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। सभी लोगों ने खादी के कपड़े खरीदे और लोगों से भी अपने आचार विचार और व्यवहार में स्वदेशी को शामिल करने की अपील की। इस मौके पर पूर्व मंत्री बड़कुंवर गागराई, पूर्व विधायक पुतकर हेम्ब्रम, गुरुचरण नायक, भाजपा के जिला उपाध्यक्ष राकेश बबलू शर्मा, महामंत्री प्रताप कटियार, पंकज खिरवाल, विकास शर्मा, सतीश पुरी, अक्षय खत्री, अक्षय झा, दिलीप साव, सुखमती बिरवा, सिद्धेश्वर बानरा, अमित जायसवाल, अनंत शैनम, भूषण पाठ पिंगवा सहित अन्य लोग मौजूद रहे। कुड़ुक पुस्तकालय पूल हातू में भी डिजिटल कोल्हान ग्रुप और उरांव समाज संघ की ओर से कार्यक्रम आयोजित कर महात्मा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री और महान शिक्षाविद बाबा कार्तिक उरांव को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल उप विकास आयुक्त संदीप बख्शी और विशिष्ट अतिथि एसडीपीओ दिलीप खलखो ने बच्चों को प्रोत्साहित किया। उन्होंने कहा कि मेहनत से ही जीत हासिल होती है, मुकाम हासिल करना है तो पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए। इस मौके पर पूर्व श्रम आयुक्त ज्ञान सिंह दोराईबुरु, अमित खलखो, संजीव भगत, रांदो देवगम, शिक्षक कृष्णा देवगम, संघ के अध्यक्ष संचू तिर्की, सचिव अनिल लकड़ा, सलाहकार सहदेव किस्पोट्टा, बाबूलाल बरहा, संजय कच्छप, लालू कुजूर, विजय लक्ष्मी लकड़ा, लक्ष्मी कच्छप सहित अन्य लोग मौजूद रहे। गांधी जयंती के अवसर पर पर्यावरण जागरूकता के तहत रोटरी क्लब चाईबासा की ओर से चाईबासा स्टेशन परिसर में पौधारोपण किया गया। ADEN R K Singh, railway सुरक्षा बल के अधिकारी Sanjeev Kumar, senior section engineer S K Thakur, station प्रबंधक सानगी गोप और रोटरी क्लब के पदाधिकारियों ने पौधारोपण करके पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। इस दौरान रोटरी क्लब के अनिल शर्मा ने पर्यावरण एवं जल संचयन को लेकर रोटरी क्लब द्वारा किए जा रहे कार्यों के बारे में बताया। यह कार्यक्रम स्वर्गीय शशिकांत सेठिया की स्मृति में पुनीत सेठिया की ओर से आयोजित किया गया। बिरसा मुंडा ताइक्वांडो एकेडमी द्वारा बिरसा मुंडा इंडोर स्टेडियम प्रांगण में गांधी जयंती के अवसर पर बेटी को ताइक्वांडो सिखाओ, बेटी को निडर बनाओ की सोच के साथ ताइक्वांडो प्रशिक्षण की शुरुआत की गई।
इसका उद्घाटन सदर थाना प्रभारी निरंजन तिवारी ने किया। इससे पूर्व महात्मा गांधी के तस्वीर पर पुष्प चढ़ाकर सभी खिलाड़ियों, एकेडमी के पदाधिकारियों एवं अतिथियों ने श्रद्धांजलि अर्पित की। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए थाना प्रभारी ने कहा कि हमें अपने राष्ट्रपिता के आदर्शों पर चलकर समाज में मानवता की मिसाल कायम करना है।
नीलम सू का फेस्टिवल ऑफर। दुर्गा पूजा के मौके पर नीलम सू ने लगाया है सेल। कम कीमत पर जूते, चप्पल और सैंडल खरीदने का आपका सपना भी हो सकता है साकार। नीलम सू के सेल ऑफर में एक से बढ़कर एक बेहतरीन आइटम आपको कम कीमत पर मिलेगा, तो देर मत करिए, चले आए नीलम सू और अपने पसंद का सामान ले जाएं।
मतका महातो पंचायत भवन में गांधी जयंती पर मुखिया जुलियाना देवगम की अध्यक्षता में विशेष ग्राम सभा आयोजित किया गया। इसमें पंचायत में विकास कार्य कराए जाने को लेकर विभिन्न योजनाएं बनाई गई ताकि क्षेत्र में मजदूरों को काम मिलता रहे और पंचायत में विकास की गति बनी रहे। पंचायत के विभिन्न वार्ड के सदस्यों ने योजनाएं दर्ज कराई। मुखिया जुलियाना देवगम ने कहा कि गांधी जी के ग्राम स्वराज का सपना पूरा करने हेतु गांव को आत्मनिर्भर बनाने की राह तैयार करना है। इसके लिए गांव में विभिन्न योजनाएं चलाकर सालों भर लोगों को काम से जोड़ना है। दो साल के बाद इस बार पूरे उमंग और उत्साह के साथ दुर्गा पूजा का पर्व मनाया जा रहा है। कुछ पूजा पंडालों का उद्घाटन शनिवार को हुआ और बाकी का उद्घाटन आज हुआ है। झारखंड सरकार के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने चाईबासा में पिल्लई हॉल मैदान में बनाए गए पूजा पंडाल का उद्घाटन किया। इस दौरान उद्योगपति सह समाजसेवी मुकुंद रुंगटा भी मौजूद रहे। दोनों अतिथियों ने दीप जलाकर पूजा पंडाल का उद्घाटन किया। इसके बाद मां दुर्गा की पूजा अर्चना की। मीडिया से बात करते हुए मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने समस्त झारखंड वासियों को दुर्गा पूजा की शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि सभी लोग सौहार्दपूर्ण माहौल में पर्व मनाएं। मंत्री ने कहा कि हमारा राज्य झारखंड पूरे देश में सामाजिक सौहार्द की मिसाल है। राज्य में सभी धर्म और संप्रदाय के लोग शुरू से बिना किसी भेदभाव के रहते आए हैं। यह सामाजिक व्यवस्था आज भी कायम है। इस तरह के धार्मिक आयोजनों का उद्देश्य यह होता है कि समाज में सद्भाव बना रहे।
वासियों को और कोल्हान वासियों को इस शारदीय नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाइयाँ। दो साल के बाद फिर से पुराने जोशो खरोश के साथ, पूरे उमंग, पूरे उत्साह के साथ आ, इस बार सारे पर्व त्यौहार मनाने का अवसर फिर से प्राप्त हुआ है और उसमें ये शारदीय नवरात्र भी बहुत धूमधाम से पूरे राज्य में, पूरे देश में मनाया जा रहा है। आज के इस सप्तमी के दिन काल रात्रि की पूजा होती है और यही कामना करेंगे माता रानी से कि पूरे हमारे राज्य में सुख शांति समृद्धि लाए, हमारा राज्य विकास की ओर के, के मार्ग पर तेज़ी से अग्रसर हो और जो उद्देश्य इस तरह के सामाजिक आयोजनों का, इस तरह से के धार्मिक आयोजनों का होता है कि हम समाज को एकजुट रखें, सभी जाति धर्म संप्रदाय के लोग हम सामाजिक सम, समरसता, सांप्रदायिक सौहार्द अक्षुण्ण रखें और इसमें हमारा राज्य तो बहुत अग्रणी राज्य है पूरे देश में कि हमारे राज्य में आ, कोई भेदभाव नहीं है, सभी जाति धर्म के लोग मिलजुल कर एक दूसरे का के दुख सुख में हाथ बटाते हैं, एक दूसरे के पर्व त्यौहार में खुशियाँ मनाते हैं। यही वातावरण हमेशा माता रानी इस तरह की जो परंपरा है, माता रानी की कृपा हमारे ऊपर रहे और ये अक्षुण्ण रहे, यही आज के दिन में हम कामना करेंगे। और फिर से पूरे राज्यवासियों को इस शारदीय नवरात्र की, विजयदशमी की बहुत बहुत शुभकामना, बहुत बहुत बधाई।
झींकपानी प्रखंड के जोड़ा पोखर दुर्गा पूजा पंडाल का उद्घाटन आज चाईबासा के विधायक दीपक बिरुआ, प्रखंड प्रमुख प्रदीप तामसोय, बीडीओ प्रभात रंजन चौधरी, सीओ अनूप कच्छप, थाना प्रभारी रवि रंजन ने संयुक्त रूप से फीता काटकर किया। इसके बाद विधायक समेत सभी अतिथियों ने मां दुर्गा की पूजा अर्चना कर क्षेत्र की सुख समृद्धि की प्रार्थना की। आज के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।